वेल्कम टू सिदी सिक्ष हमाई टीन सार जैसा कि हम लोग देख रहे हैं कलास 11 फिजिक सका 12 चेप्टर जिसके अंदर गात हम लोग प्रिवेश्ट वीडियो में उत्क्रमणी प्रक्रम क्या है इस चीज को हम लोग कवर कर चुके हैं अब हम लोग जानते हैं उसके इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं यहां की उत्क्रमणी प्रक्रम बोलते हैं यहां पर देख रहे हैं कि जब बर्फ को निश्चित मातरा में जब बर्फ को निश्चित मातरा में देखिए जब बर्फ को निश्चित मातरा में उसमा दी जाती है तो वह पानी में परिवर तो कापर आयन में तो कापर आयन में कैथोड की और तथा सल्फेट आयन में एनोट की और क्या करते हैं गति करते हैं अब यदि विद्धुद्धारा की दीशा बदल दी जाए तो इलेक्ट्रोड अपनी मुलवस्था में आ जाती है मातर में क्या करते हैं जो इसमा देती है ऊसमा देते हैं तब यह होता है अो कि वाफ यह पानी से उतनी उसमा निकाल लिए दो वापना भर्फ हमें क्या जाता है परिवर्तित हो जाता है आता यह उत्करमड़ी प्रक्रम विद्धूत भटन उत्करमड़ी प्रक्रम यदि कापर सर्फेट का विद्धूत भटन किया जाए तो कापर आयन तथा कैथोड की और तथा सर्फेट आयन एनोड की और क्या करते हैं गतिक करते हैं अब विद्धूत दारा के दिसा बदल दी जाये तो इलेक्ट्रोड अपनी मूल अवस्था में आ जाते हैं क्लियर तो चलिए जब बर्फ को निश्चीत मातरा में हम उसमा देते हैं तो वहाँ पानी में परिवर्थित हो जाती है तथा यदि उस पानी से उतनी उसमा निकाल ली जाये तो पुना बर्फ को निश्चीत मातरा मुस्मा देते हैं तो वहाँ पानी में परिवर्थित हो जाती है तथा यदि उस पानी से उतनी ही उसमा निकाल ली जाये तो वह पुना बर्फ हम परिवर्थित हो जाता है आता है आगे देखते हैं उत्क्रमडिय प्रक्रम की सरते के बे जिससे की नीमन सर्थों का परिपालान हो सकते ये निकाय सदेव्यांतरिक साम्यावस्ता में होता है और था इसमें निकाय और उसके चारोगर के वातावरन के मध्या कोई भी असंतुलित बलकार्या नहीं करता है तब यहां तो अमड़ी प्रक्राम के सर्था के बेस्के अंतर संतुलन में निकाय के उसमिय संतुलन में अर्थात निकाय और उसके चारोगर के वातावरन में कोई तापांतर ना रहे और सी नंबर के बेसे हम लोग यह चीज़ देखते हैं कि निकाय के रसाइनिक साम्यावस्ता में होती है क्या होती है निकाय के रसाइनिक साम्यावस्त है इस क्रिया में अगर हम किसी की प्रकार की उर्जाहानी ना हो जैसे कि घर्सान, प्रतिरोध, स्यानता, आदिके करान, होने वाले उर्जाहानियों से क्रक्रम मुक्ता होती हैं तो इस Сब्सक्राद का प्रचालान बहुत धीरे-धीरे हो shouting चाहिए जिससे की निम्न सर्तों का परिपालान हो सके निकाय सदेव यांतरिक साम्य वस्ताम होती है अर्थात निकाय और उसके चारोर के वातावराण के मध्य कोई संतुलित बलकार यह ना करे ठीक है तो उतकरमणी प्रक्रम को प्रचालान होता है भाई वह बहुत धीरे-ध सर्तों का परिपालान हो सके निकाय सदेवी यांतरिक साम्य वस्ताम हो अर्थात इसके निकाय और उसके चारोर के वातवरन के मध्य कोई असंतुलित बलकारिया ना करे, उस संतुलित के बल पर कोई कारिया ना करे, यह संतुलित बल के माध्या पर कोई कारिया ना करे, और दूसरा में हम लोग यह देखते हैं कि निकाय उसमिय संतुलन में हो, अर्थात निकाय और उसके चारोर के वातावरण में कोई तापांतर ना हो, तो निकाय उसमिय संतुलन में हो अर्थात निकाए और उसके चारोर के वातावरं में कोई TAPA और ना हो कोई TAPA ना हो ठीक है तो यहां समयरक फास्टर टिक के वाहन सदे कांटेंट के ये चीज देखें कि निकाए सदे वियांत्रिक S spreading products में होती हैं अर्थात इसमें अर्थात प्रक्रम में कोई नया उत्पाद नहीं बनता है कर सकते हैं तो पहला निकाय सदेव्यांतरीक साम्या वस्था में हो और इसमें निकाय उसके चारोर के वातवरान के मध्य कोई अस्वंतुलिस बल कार्या न करें दूसरा क्या बोरा है कि निकाय उसमिय संतुलन में हो तथा निकाय उसके चारोर के वातवरान में कोई भी तापांतार नहीं तापों के भी यह कोई अंतर नमबर में यह बो रहा है कि निकाह रासायनिक साम्य वस्था में हो अर्थात प्रक्रम में कोई नया उत्पाद ना बने और इसके अंतर के चौंथा है इस फिरिया में किसी प्रकार को उर्जाहनी नहीं जैसे गॉरृह्षणाड होता है प्रतिरोध होता है स्यानता होता है ऊदिक यकारन होने वाली और जाहन्यों से रसे प्रक्रम क्या होता है चाहिए चाहिए आपका अध्य говорит कеюсь किलए आदर है कि उत्करमड़ियगैप्रकरम की प्रड़ान बहुत धिरे धिरे होना चाहिए जिसरतों का परिपलन हो सके सामय वस्ता में हो और छी सडो हो और भी आ संतली भलकार्या नकरे निकाय अ तो कि आ recycet में आप लोग यह चीज़ देखते हैं कि निकाय रसानिक साम्यवस्ता में हो अर्थात प्रक्रम में कोई नया उत्पाद ना बने और चौंथा इस किरिया में किसी प्रकार के उर्जाहनी नहों जैसे कि घर्षान नहों प्रतिरोध नहों स्यानता नहों इससे होने वारे जो प्रक मतलब इसे दूर होनी चाहिए जैसे पुछा जाता है कि उत्रमणी प्रक्रम की लिखी है आप लोग यह बहुत है और उसका निकाय सदेव यांतरिक साम्यवस्ता होनी चाहिए तीसरा बोरसकते है कि उसके चारो के वातवरण के मंद्य कोई आस्वंतुईद्वल प्रक्रम के उर्जाहनी ना हो जैसे कि घषान ना हो प्रतिरोध ना हो अलिसे होने वाली जो उर्जाहनी होती है इस प्रक्रम से या प्रक्रम क्या हो उससे दूर हो तो उत्क्रमडिय प्रक्रम के सरते के अंतरगात हम लोगों ने यह च्छाही कंटेंट देखे जो कि मोस्ट इंपोरेन है इस च्छाही कंटेंट को आप लोग यात रखिएगा जो कि उत्क्रमडिय प्रक्रम के प्रचानान के बेस भी है क्लियर तो चलिए इसका आगे का देखते हैं अनुत्क्रमडिय प्रक्रम अब हम लोग देखते हैं इस चीज में हम लोग जानते हैं यहां पर क्या है अनुत्क्रमडिय प्रक्रम वास्ता में क्या होता है इस चीज को देखते हैं चलिए अनुत्क्रमडिय प्रक्रम के बेस पे देखते हैं वे प्रक्रम जिनका प्रचालान यहां से देखिए वे प्रक्रम जिनका प्रचालान केवल एक ही दिशा में हो प्रचालान केवल एक ही दिशा में संभाव होता है अनुत्क्रमडिया प्रक्रम कहलाती है तो यहाँ पर इसी चीज़ को बोला जा रहा है जिनका प्रचालान केवल एक ही दिशा में संभाव होता है अनुत्क्रमडिया प्रक्रम कहलाती है अर्थात अनुत्क्रमडिया प्रक्रम को अनुत्क्रमडिया प्रक्रम को विप्रीत क्रम को ठेक उन्ही अवस्थाओं में ठीक उन्ही अवस्थाओं में संपन्न नहीं किया जा सकता जिन अवस्थाओं में प्रक्रम जिन अवस्थाओं में प्रक्रम प्रक्रम सिधे क्रम में संपन्न होते है सिधे क्रम में सिधे क्रम में सिधे क्रम में संपन्न संपन्न होते है तो अनुत्क्रमडिया प्रक्रम के बेशने हम लोग ये चीज़ को देखते हैं जीनावस्था में प्रक्रम सिद्ध्र करम समपनद होता है तरहीं जिनका प्रचालन केवाल्एऒखीए होता है यह तो अगर प्रड़सा में होता है या फिर क्या रहत si Maxaf плохо तो वे प्रक्राम जीनका प्रचालन केवाल एक ही दीजा में संबहा होता है अनुत्क्रमरिया प्रक्रम कहलाते हैं या अनुत्क्रमरिया प्रक्रम कहलाते हैं या अनुत्क्रमरिया प्रक्रम कहलाते हैं तो वे प्रक्रम जिनका प्रचालान के वल एक ही जिसा में संभा होता है अनुत्क्रमरिया प्रक्रम कहलाते हैं अर्थात अनुत्क्रमरिया प्रक्र अर्थात अनुत्क्रमडिय प्रक्रम को विप्रित क्रम को ठीक उन्हीं अवस्थाओं में संपन्न किया जा सकता उन्हीं अवस्थाओं में संपन्न नहीं किया जा सकता जिन अवस्थाओं में प्रक्रम सिधे क्रम में संपन्न होता है जिनका प्रचालान के वह फ्रस्ता नहीं किया जा सकता ह। प्रक्रम में संपन होता है तुछ प्रक्रम वीकि दीशा में किया चकता तो यहां से आप लोग अनुत्क्रम अड़िये प्रक्रम, उत्क्रम अड़िये प्रक्रम, दोनों के बीश पे आप लोग इस चीश को पता सकते हैं की वे प्रक्राम जीन का प्रचानान के वल एक ही धिसे करम में संबannा होता है अनुद करमणी प्रक्रम का लाता है अर्थ अनुद करमणी प्रक्रम को विपरित करम ठीक हम व आवस्था में संपन us होता है के लिए आगे का इस एक के इस लोहे μέ hous जंग लगना जो लुब का आप लोगों के जो भी जञ लगता है लोहे में लगना लोहे में जंग लगना क्या का आप लोगों के अनुत्क्रमडाय प्रक्रम है अनुत्क्रमडय है कि प्रक्रम के दूसरा पहरा क्या है लोहम जंग लगन वे प्रक्रम dynasty प्रक्रम का किसी ज़रने में पानी का इस तरीकर में गिर रहा है थिक है किसी जहरने से पानी का गिरना अनुत्क्रमडिय प्रक्राम है ठीक है फ़लो पहला लोहे में जंग लगना अनुत्क्रमडिय प्रक्राम है दूसरा किसी जहरने में पानी का गिरना अनुत्क्रमडिय प्रक्राम है और क्योंकि जब पानी जमीन से टकराता है किसी जहरने में पा किसी ज़रने में पानी का गिरना अनुत्क्रमडिय प्रक्राम है क्योंकि जब पानी जमीन से टकराता है तो उसकी गती जूर्जा उस्मा आर ध्वनी में परिवर्तित हो जाती है इसके विप्रित किरिया नहीं होती है तो पहला लोहे में जग लगना अनुत्क्रमडिय प्रक्राम है क्योंकि जब पानी जमीन से टकराता है तो उसकी गती जूर्जा उस्मा और ध्वनी में परिवर्तित हो जाती है इसके विप्रित किरिया नहीं होती है तो पहला लोहे में जग लगना अनुत्क्रमडिय प्रक्राम है दूसरा किसी जहने में पानी का गिना अनुत्क्रमडिय प्रक्राम है प्रवाहित करके उसको रखा जाता है तो गर्मवस्तु से उसमा ठंडे वस्तु की होती है तो यहां से देखिए तो गर्मवस्तु होती है तो जो गर्मवस्तु होती है गर्मवस्तु की उसमा ठंडे वस्तु की होती है फलता हा साम्य स्थिती में दोनों का ताब क्या होता है समान हो जाता है दोनों का ताब क्या हो जाता है समान हो जाता है लेकिन अब विपरित क्रिया में उनमें संभाव नहीं है अता यहाई का अनुत्क्रमडिय प्रक्रम के अंतरगत यहाईगा तो पहला लोहे में जंग लगना अनुत्क्रमडिय प्रक्रम है तीसरा क्यूंकि जब पानी जमीन से टक राता है तो उसकी गति चुर्जा उस्मा और इसके भी पृतित नहीं हो सकती है जब ata इब फृतित अपरने अपर औरा है रह जरने में पाने कगिनना किए क्योंकि जब पानी जमीन से टाकर आता है तो उसकी गति जुर्जा उस्मार ध्वनी में क्या हो जाती है परिवर्तित हो जाती है लियर चलिए आगे देखते हैं किसी विद्धुत हीटार में प्रतिरोधतार पर प्रवाहित करना अनुत्क्रमडी या प्रक्रम है प्रवाहित करना भी क्या है अनुत्क्रमडी या प्रक्रम है किसी विद्धुत हीटार में प्रतिरोधतार पर धारा प्रवाहित करना भी क्या है अनुत्क्रमडी या प्रक्रम है उसमें क्या होता है उत्मान होता है अता यहाँ अनुत्क्रमडिया प्रक्रम के अंतरगत आता है पांच्वा कंटेन के बेसे हम लोग इस चीज को देखते हैं भाई पांच्वा के बेसे क्या होता है घर्षान के विरुद्ध किया गया कार्या अनुत्क्रमडिया प्रक्रम होत क्योंकि गती की दीशा क्योंकि जो गती की दीशा होती है उसको परिवर्तित करने पर घर्षण के विरुद्ध कार्य करना पड़ता है तो चाहँ था इसी के वेश पर दिया गए कि किसी विद्धूत हीटर में प्रतिरोध तार पर धारा प्रवाहित करना भी क्या होती है गती की दीशा परिवर्तित करने पर घर्षण के विरुद्ध कार्य करना पड़ता है जो के संभाव नहीं होता है क्लियर अब हम लोग हीट इंजिन के बारे में परते हैं उसमा इंजन वास्ताम उसमा इंजन क्या होता है इसके बारे में हम लोग यहां पर इनालिसिस करते ह इसके लिए हम लोग इसके लिए परिभाशा निर्मार करते है ठीक है तो जो उस्मा को आविरत रुप से यांतरिक कार्या में परिवर्तित करती है सैधान्तिक से उस्मा इंजन के सैधान्तिक रुप से यहां पर हम लोग यह पोड़ सकते हैं कि सैधान्तिक रुप से सैधान्तिक रुप से जो उस्मा इंजन होती है इस इसको देखते हैं सैधान्तिक रुप से उस्मा इंजन के उस्मा इंजन के मुख्य तीन भाग होते हैं तो उस्मा इंजन के एक ऐसी चक्रिय युक्ती है एक ऐसी चक्रिय युक्ती है इस तरीके से जो उस्मा को अभीरात रुप से लगातार अभीरात रुप से यांतरी कार्या में परिवर्तित करते रहती है यांतरी कार्या में क्या करते रहती है परिवर्तित करती रहती है साइधान्तिक से उस्मा साइधान्तिक रुप से उस्मा इंजन के तीन मुख्या भाग होते हैं तीन क्या होते है ठीक है तो पहला उस्मा इंजन के बेसे हम इस चीच को देखते हैं चलिए तो पहला है उस्मा इस्तरोत को देख लेते हैं भाई उस्मा इस्तरोत को देख लेते हैं हिट सोर्स क्या होती है इस चीच को देख लेते हैं तो पहला उस्मा इस्तरोत के बेसे हम लोग इस चीच को यहां एक ऐसा निकाय है जो की उच्च निया ताप टी पर होता है तथा इस से सतत उस्मा लेने पर भी उस्मा लेने पर भी इसके ताप में परिवर्तन नहीं होता है इसके ताप में भी परिवर्तन नहीं होता है तो उस्मा इस तुरत के बारे में हम लोग यह जानते है यहां एक ऐसा निकाय है जो की उस्मा उच्च निया ताप टी पर होता है तथा इस सतत उस्मा लेने पर भी इसके ताप में परिवर्तन नहीं होता है तो उस्मा इस्तुरत के बारे में हम लोग यह जानते हैं कि यहाँ एक ऐसा निकाय है यहाँ एक ऐसा निकाय है जो की उच्च नियाद ताप पर होता है तथा इससे सतत उस्मा लेने पर भी इसके ताप में कोई परिवर्तन नहीं होता है तो फर्स्ट आप लोगों का उस्मा क्थिस्तरोथ के बैस क्थ पर होगया सेकेंड को लोग देखते हैं उस्मा सीक के बैस पर की तरीकस होती है इस चीज्जक के पर है जो कि इस्थिर निम्न ताप टी पर होता है ती पर होता है तो यहाँ एक ऐसा निकाय है जो कि इस्थिर निमना ताप टी पर होता है तथा यह सतत उस्मा का आउसोसन करता है तो पहला उस्मा इस्थिर निमना ताप टी पर होता है तथा यह सतत उस्मा का आउसोसन करता है फिर क्या करता है इसके ताप में कोई परिवर्ता नहीं होने देता है तो उस्मा सीक और उस्मा इस्थिर निमना ताप पर होता है यह सतत उस्मा का आउसोसन करते रहता है फिर विसके ताप में कोई परिवर्ता नहीं होता है तो पहला उस्मा इस्थिर निमना ताप पर होता ह सकते हैं कि यह कैसा निकाय है जो कि उच्छ नियत तापटी पर परम तापटी पर क्या होता है सतत उस्मा लेते रहता है जिसके ताप में कोई परितर नहीं होता है दूसरा उस्मा सीख के बेश पर हीट सींग के बेश पर यह कैसा निकाय है जो कि इस थेर निम्न तापटी पर करते रहता है हुँ ठीक है आगे देखते हैं तीसरा कारिया कारी निकाहने वर्किंग सिस्टम के बारे कारी निकाह इस चीज को हम लोग देखते हैं कार या कारी निकाह यहां एक कैसा निकाह है जो उस्मा इस्तरोट से उस्मा अवसोसित करता है उस्मा क्या करता है आवसोसित करता है यहां nem एक ऐसा निकाय है देखी यहां से यह एक ऐसा निकाय है जो उस्मा इस्त्रों से उस्मा आवसोसित करता है यह आप लोगों का उस्मा आवसोसित करने का काम कर रहा है देखी यह उस्मा को आवसोसित करने का काम कर रहा है क्लिर तो चलिए इस सीच को देखते हैं कारे कारे निक तथा से भाग को दे कर अपनी पूर्वावस्था में पूर्वावस्था में जो यहां पर है मान के चलो चेंज होकर कि यह क्या बनाए अज जाएगा तो उसी चीज़ को बोला जा रहाilated कि यह एक ऐसी यह एक ऐसा निकाय है जो उस्मा इस्त्रों से उस्मा असोसित करता है तथा इस असोसित उस्मा का कुछ भाग कार्य में परिवर्तित करता है तथा सेथ भाग सीख को देखकर अपनी पूर्वावस्था में क्या करता है आ जाता है पूर्वावस्था में आ जात पूर्वावस्था में आ जाता है तो चली इस चीज़ को देखते हैं चुकि यहाँ अपनी पूर्वावस्था में आ जाता है अतहा इसकी जो आंतरिक उर्जा होती है इसकी जो इंटर्नल एनर्जी है इसकी जो आप लोगों की इंटर्नल जो एनर्जी है इंटर्नल जो एनर्जी है जो कि आप लोगों की काइनेटिक एनर्जी काइनेटिक एनर्जी काइनेटिक एनर्जी और पोटेंसियल एनर्जी दोनों के क्या होती है योगफाल होती है आप लोगों की इंटर्नल एनर्जी आंतरी कुर्जा ठीक है तो इसकी आंतरी कुर्जा आ परिवर्तित रहती है तथा इस चक्र की सतत पुन्रा वित्ती से हमें कार्य की सतत प्राप्ति होती रहती है तो कार्य खारी निकाय के बेश में हम लोग यह चीज को देखते हैं कि यह है कैसा निकाय है जो उस्मा इस तरोस से उस्मा को क्या कर लेता है और इस अवसोसित उस्मा को कुछ भाग कारिया में क्या कर देता है परिवर्तित कर देता है जिसके करान सेज भाग को सीख को देखर करके अपनी पुरुवा वस्था में लाट जाता है इस परकार एक चक्र पूड़ा कर अपनी पूरुवा वस्था में आ जाता है इसके आंतरी खुर्जा अप परिवर्थी तरहती है तथा इस चक्र की सतत पुरुडविती समय कारे करन सब्सक्राइब तक कम उसमा इंजन की दक्षता बहुत कम 5% to 25% 5% to 25% तक क्या होती है तो इस चीज को देखते हैं कि उसमा इंजन की दक्षता बहुत कम 5% to 25% तक होती है अता प्रारांभ में बग्यानिकों को यह संदेहा होने लगा था कि इंजन की सरचना में कमी तो नहीं है उस पर कमी तो तो तो पहला कारणों की निवाल्ण की सा नहीं तो नहीं सोगी तो इसमाइंजन की दक्षता बहुत काम 25% तक होती नियुक्त की संधेह होने लगा की सारश्णा में कमी तो नहीं है में एक शचत में किये गए हैं इसके बाद भी में इस मां से देखी किए उस इंज reindeer में बहुत सारे संसोधन किया गए इसके बाद भी इंजयर की दक्षथा में उलेखनिंप रिद्धिंप już इसके बाद ही इंगला क्या होते हैं इंजयर की जो इनी नहीं हो रही है हूंड़ सकता कि शीट को देख रहे हैं कि उसमां जन में आने के संसुधन किये गए इसके बाद भी इंजन की दक्षता में उलेखनिय वृधि प्राप्ता नहीं हुई इस समस्य का समधान करने के लिए इस समस्य का समधान करने के लिए सा अर्धी कार्णों नामक वैग्यानिक ने एक आदार्स इंजन की स्थापना की ने एक आदार्स इंजन की क्या की स्थापना की यहां पर एक आदार्स इंजन की स्थापना हुई देखिए एक आदार्स इंजन की क्या होगी स्थापना हो गई और उस इस्थापना के बारे में उन्होंने क्या किया सोचा और उन्होंने क गल्पना किया तो कानौ इंजयन की दक्षता बहुत काम फाइब परसेंट परसेंट से 25 परसेंट तक होती आता प्रादा मुझानिकों को यह संदे होने लगा था कि इंजयन की सरच्टम कमी तो नहीं है इंजयन मैंने प्रकार के संसोधन किये गए इसके बाद ही आप लोगों के दक्षता मुलेकने ब्रिद्धि नहीं इस समस्यक का समाधान करने के लिए सार्धिक अन्नावग वज्यानिक ने एक आदास इंजयन की दक्षता की इसकी सायता से उन्हों निया प्रमारित किया कि उसमा इंजयन की दक्षता हंडेट परसेंट होती है और हंडेट पटेंट है उसका गूड क्या होता है कि इस तरह के से उपयोग होता है इसको नेक्षण पिप्योग करते हैं तो अभी का जो कानों इंजन तक सीमित रखते हैं कि कानों इंजन के बनावाट उसकी उप्योग उसकी हानी यह सब को नेश्ट वीडियो लेक्ष्टर में करते हैं तो आज का क्लास को हम लोग यहीं ओवर करते हैं कि अब आप